हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Thunder House में। दोस्तों, आज की सबसे बड़ी खबर आ रही है A K T U U P S double E entrance exam की डेट को लेकर। आपको बता दें कि एंट्रेंस एग्ज़ाम की डेट अब आगे बढ़ गई है। हमारे जितने भी दोस्त इस वर्ष इंजीनियरिंग या मैनेजमेंट के कोर्स के लिए एंट्रेंस एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे थे, उनके लिए बहुत बड़ी खबर। अब उनको तैयारी करने के लिए कुछ दिन और मिल जाएंगे। साथ में जो भी हमारे दोस्त अभी तक आवेदन भी नहीं कर पाए हैं, उनके लिए भी एक बात हम बता दें कि आवेदन करने की अंतिम तारीख भी बढ़ा दी गई है। आप सबको पता है कि पहले आप 15 मई के शाम 5 बजे तक ही आवेदन कर सकते थे और आवेदन का शुल्क भी आप 15 मई तक ही जमा कर सकते थे। साथ में ये भी पता होगा कि आवेदन में करेक्शन की अंतिम तिथि 18 मई तक बनाई गई थी, लेकिन अब इन सब की तिथि में कुछ परिवर्तन किए गए हैं। तो आइए जानते हैं कि अब आवेदन करने की अंतिम तिथि क्या है। तो आप सबको पता है कि पहले आवेदन करने की अंतिम तिथि 15 मई तक थी, लेकिन लॉकडाउन पूरी तरह से ख़त्म नहीं होने के कारण अंतिम तिथि को दोबारा से बढ़ा दिया गया है। आपको बता दें कि A P J Abdul Kalam technical university A K T U Uttar Pradesh राज्य प्रवेश परीक्षा मतलब Uttar Pradesh state entrance exam U P S double E ने ऑनलाइन आवेदन की अंतिम तिथि 31 मई तक बढ़ा दी है। साथ में आपके एप्लीकेशन में करेक्शन करने की सुविधा को 18 मई के बजाय अब 3 जून तक बढ़ा दिया गया है। पहले यह परीक्षा 10 मई को होने वाली थी, लेकिन अब इस परीक्षा को लॉकडाउन की वजह से आगे बढ़ा दिया गया है। अब अगर बात करें कि अब तक कितने आवेदन आ चुके हैं, तो इंजीनियरिंग और मैनेजमेंट कॉलेज में दाखिले के लिए अब तक 1,70,000 से अधिक आवेदन आ चुके हैं। लॉकडाउन की वजह से बहुत से अभ्यर्थी अभी तक आवेदन नहीं कर पाए हैं। ऐसे में यूनिवर्सिटी एडमिनिस्ट्रेशन ने आवेदन तिथि आगे बढ़ाकर 31 मई तक कर दी है। तो दोस्तों, आप मान के चलिए कि ज़्यादा से ज़्यादा आवेदन हो चुके हैं, तो अब यह आवेदन का आंकड़ा 1,80,000 से ज़्यादा नहीं होगा। अब अगर बात करें कि एंट्रेंस एग्ज़ाम की परीक्षा कब होगी, तो UPSEE के लिए परीक्षा तिथि 2 अगस्त घोषित की गई है। AKTU से मिली जानकारी के मुताबिक कुलपति ने बताया कि प्रवेश परीक्षा के दौरान सोशल डिस्टेंसिंग और सैनिटाइजेशन का पूरा ख्याल रखा जाएगा। परीक्षा से पहले क्लासरूम को पूरी तरह से सैनिटाइज किया जाएगा, उसके बाद ही स्टूडेंट्स को क्लासरूम में अलाउ किया जाएगा। और अगर बात करें एग्ज़ाम सेंटर की तो सोशल डिस्टेंसिंग का पालन अच्छे से हो सके, इसके लिए एग्ज़ाम सेंटर्स की संख्या भी बढ़ाई जाएगी। तो ये था संपूर्ण जानकारी AKTU के एंट्रेंस एग्ज़ाम पर। दोस्तों, अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें।